गांव में रहने वाली कुंती अपने बेटे अशोक के ब्याह के लिए लड़की ढूंढ रही होती है। पंडित जी उन्हें कई सारी लड़कियों की फोटो दिखाते हैं। ये देखिए कुंती जी, ये लड़की और आपके बेटे की जोड़ी एकदम राम जी और सीता मैया जैसी लगेगी। ये लड़की भी बहुत गुणी और सर्वगुण संपन्न है। हाँ पंडित जी, ये तो आप एकदम सही कह रहे हैं। मैं तो अपने अशोक की शादी इसी से कराऊंगी। आप इस लड़की का सारा अता पता मुझे बता दीजिए। ठीक है कुंती जी। अशोक अपने दफ्तर की छुट्टियों के चलते अब गांव ही आ रहा है। इस बार जब वो गांव आएगा तब मैं उसकी शादी करा दूंगी। लेकिन जब अशोक शहर से गांव आता है तब वो अपने साथ शनाया को भी लाता है। शनाया एक सुंदर और बेबाक लड़की होती है जो छोटे कपड़े पहने हुए वहां आई होती है। उसे देख कुंती के होश उड़ जाते हैं। माँ, मिलो अपनी बहू रानी से। ये है शनाया, मेरी जान, मेरे जिगर का टुकड़ा। नमस्ते माँ जी, पाए लागू। अरे दूर हट जा, बेशरम बेहया लड़की। अशोक, ये तूने किस लड़की से शादी कर ली? इसने इतने छोटे कपड़े पहने हैं। एक दुल्हन शादी के जोड़े में होती है, लेकिन ये तो यहाँ छोटे कपड़े पहनकर आई है। अगर मैंने छोटे कपड़े पहने हैं तो क्या मैं बेशरम हो गई? इसमें क्या लॉजिक है माँ जी? अरे तेरे लॉजिक को मार गोली, ये गांव है, तेरा शहर नहीं, जो यहाँ तू यूं नंगा नाच करते हुए इधर से उधर डोलती रहेगी। जा, जाकर साड़ी पहन ले। लेकिन माँ। तू चुप कर, बीच बीच में लोमड़ी की तरह मुंह मत डाल, वरना तेरा मुंह ही तोड़ दूंगी मैं, नालायक कहीं का। कुंती के कहने के बावजूद भी शनाया साड़ी नहीं पहनती। सॉरी माँ जी, लेकिन मैं कोई साड़ी वाड़ी नहीं पहनने वाली। मुझे छोटे कपड़े पहनना बेहद पसंद है। आपको जो करना है वो कर लो। ये क्या बदतमीजी है तेरी? मैं आपकी बहू हूँ, कोई गुलाम नहीं। आपकी बेटी रीना दीदी, वो जानती है मुझे। उनसे मैंने वीडियो कॉल पर बात की थी। उनकी शादी भी एक शहर में रहने वाले से ही हुई है ना। वो भी वहाँ छोटे कपड़े पहनती है। बेटी पहने तो सब ठीक है, लेकिन बहू के पहनने से तो हर सास को मौत ही आ जाती है। हम्म। अशोक, अपनी इस बेवकूफ लुगाई को समझा दे। शनाया एकदम सही कह रही है माँ, अब उसे जैसा रहना है वो वैसा ही रहेगी। अशोक भी शनाया की साइड लेता है। इस बात से कुंती को और भी ज्यादा गुस्सा आता है।
जब शनाया छोटे कपड़े पहनकर गांव में घूमती है तभी गांव की औरतें उसे देखकर बातें बनाती हैं और कुंती जब बाजार में आती है तब उससे कहती है, अरे कुंती बहन, तुम्हारी बहू तो एकदम आर पार वाला फैशन कर रही है। क्या तुमने उसे शगुन में कपड़े नहीं दिए थे का, जो वो छोटे कपड़े पहनकर मटक मटक के घूम रही है यहाँ से वहाँ। अपनी शहरी बहू को समझा कर रख दो कुंती, एक गंदी मछली पूरे तालाब की मछलियों को गंदा कर देती है। कहीं तुम्हारी बहू हमारी बहू बेटियों को ना बिगाड़ दे। हम्म, बेशरम कहीं की। कुंती को सबकी बातें सुनकर बहुत गुस्सा आता है। वो गुस्से से आग बबूला होकर घर चली जाती है। तभी वो शनाया को और भी छोटे कपड़े पहनकर फोन में इंस्टाग्राम पर लाइव ऑडियंस से बातें करते हुए देखती है। हेलो my प्यारे friends, I love you so much. नई रील कल तक आ जाएगी। मैंने इस बार काफ़ी बोल्ड वीडियो शूट किया है। सभी जम के लाइक्स और कमेंट्स करना और मुझ पर ढेर सारा प्यार बरसाना। ओके? अरे नास पीटी, तेरे लाइक्स और कमेंट्स की तो ऐसी की तैसी। आज तो तुझे मैं सबक सिखा कर ही रहूंगी, रुक जा। कुंती शनाया को मारने लगती है और ये सब उसके इंस्टाग्राम लाइव में दिख जाता है। अरे माँ जी, मुझे मत मारिए माँ जी, हम माँ जी। और बना वीडियो और इससे भी छोटे कपड़े पहन, पनौती बच्चलन कहीं की। शनाया को यूं मार खाते देख उसकी लाइव ऑडियंस उस पर खूब हंसती है और उसका खूब मजाक बनाया जाता है। अगले दिन, माँ जी, आपके कारण मेरी इज्जत की बैंड बज गई। कल रात को आपने मेरे लाइव के बीच आकर मुझे मारा और ये सब मेरी ऑडियंस ने देख लिया। वो तो अच्छा हुआ कि लाइव अपने आप खत्म हुआ, वरना मेरी बची कुची इज्जत का भी कचुम्बर हो जाता। अरे काहे की इज्जत रे, तुझे क्या लगता है लोग तुझे छोटे कपड़ों वाले वीडियो में देखकर तुझे चाहते होंगे? अरे सब तेरा मजाक उड़ाते होंगे। ओ हेलो, मेरे पूरे एक लाख फॉलोअर्स हैं इंस्टाग्राम पर। एक लाख जानती भी हो क्या होते हैं? अरे जा जा, आई बड़ी मुझे सिखाने, चापलूस चुड़ैल। हम्म। एक दिन घर पर मेहमान आते हैं, तभी वो शनाया को छोटे कपड़ों में देख वहां से जाने लगते हैं। अरे चाची जी, चाचा जी, रुक जाइए। नहीं कुंती, हम नहीं रुकेंगे। हम यहाँ तुम्हारी गुणवान बहू से मिलने आए थे, तुम्हारी ये छोटे कपड़ों वाली बहू से नहीं। इतनी निर्लज्ज लड़की तो हमने पूरी जिंदगी में कभी नहीं देखी। लेकिन मेरी बात तो सुनिए, मेहमानों के रूठ कर चले जाने के कारण कुंती को बहुत गुस्सा आता है। देखा तूने क्या हुआ तेरे कारण? बस बहुत हुआ, अब तू निकल जा यहाँ से, अब भी के अब भी निकल जा। मुझे तू यहाँ से बाहर चाहिए, बात खत्म। अपने सारे छोटे कपड़े उठा और चलती बन यहाँ से, चल निकल यहाँ से। पर माँ, आप शनाया को यूं घर के बाहर कैसे निकाल सकती हो? अबे ओ बीवी के पालतू कुत्ते, तू तो मुंह बंद ही कर अपना, वरना तुझे भी निकाल दूंगी इसके साथ। शनाया वहां से जा ही रही होती है कि तभी उसके फोन का नोटिफिकेशन बजता है और उसके बैंक अकाउंट में पूरे पाँच लाख रुपए आए होते हैं। अब क्या फोन में ही घुसती रहेगी या निकलेगी भी यहाँ से? हाँ हाँ, जा रही हूँ मैं। मुझे क्या, मेरे पास तो अब लाखों रुपए आ गए हैं। मुझे अब किसी चीज़ की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्या? शनाया घर की दहलीज पार करने ही वाली होती है कि तभी कुंती उसे रोक लेती है। रुक जा बहू। क्यों, अब कौन सा ताना देना रह गया माँ जी? तू अगर अपने काम से पैसे कमा रही है तो उसमें कोई बुराई नहीं है। मेरा बस इतना ही कहना है कि तुझे छोटे कपड़े पहनने हैं तो तू पहन सकती है, लेकिन अपने कमरे तक ही सीमित रख उसे। जब तू बाहर जाती है और जब कोई बड़ा बुजुर्ग घर में होता है तब उनका सम्मान करने के लिए साड़ी पहना कर। हाँ माँ जी, ये बात तो आप सही कह रही हो। तू छोटे कपड़े पहनती है, ठीक है, लेकिन उन्हें भी दायरे में पहना कर। माँ जी, अब जब आप मुझे इतना साथ देकर सपोर्ट कर ही रही हो तो मैं भी आपकी बातों को ज़रूर मानूंगी और हर एक छोटी ड्रेस पहनने से पहले आपसे उनका अप्रूवल ज़रूर लूँगी और बड़ों के सामने और बाहर जाते समय मैं हमेशा साड़ी पहनूंगी। इस तरह अंत में शनाया और कुंती के बीच की अनबन दूर हो जाती है और शनाया भी अपनी सास के दिए गए नियमों का सही प्रकार से पालन करती है और सब खुशी-खुशी से रहने लगते हैं। नित्या अपने पति धीरज और ससुर अंकुश के साथ रहती है। नित्या की शादी के पहले ही उसकी सास का स्वर्गवास हो चुका था। नित्या और धीरज के बीच इतना कुछ ठीक नहीं होता। धीरज बेबी, ये देखो ना, क्या मैं ये गाउन ऑर्डर करूं? इसे पहनकर तो मैं कितनी हॉट और सेक्सी लगूंगी ना, तुम तो पागल ही हो जाओगे। नित्या प्लीज मेरे दिमाग का दही मत करो। ओके, तो फिर मैं तुम्हारे दिमाग का पनीर करती हूँ। <laughs> नित्या प्लीज अपनी ये बकवास और बेफिजूल की बातें बंद करो और जाओ यहाँ से, मुझे आराम करने दो, इडियट नॉनसेंस। धीरज की बातों का नित्या को बहुत बुरा लगता है। वो हॉल में जाकर रोने लगती है। तभी वहां पर उसके ससुर अंकुश आते हैं। क्या हुआ नित्या बहू, तुम क्यों रो रही हो? पापा जी, धीरज और मेरी शादी को अब पूरे छः महीने होने को आए हैं, लेकिन उसने मुझसे आज तक ठीक से बात भी नहीं की है। I know ये शादी एक समझौता है, आप और मेरे पापा बिजनेस फ्रेंड्स हैं, इसीलिए ये शादी कराई थी। नहीं नित्या बहू, ऐसा मत सोचो। धीरज पहले से ही अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं कर पाता है, इसीलिए उसे थोड़ा वक्त लगता है। थोड़े दिनों के बाद अचानक से अंकुश एक जवान लड़की मोना के साथ शादी करके घर आता है और उन दोनों को देखकर नित्या और धीरज एकदम से शॉक हो जाते हैं। पापा, ये आपने क्या किया? शादी की तो की, और वो भी एक जवान लड़की से। पापा जी, आपने तो हमें बताया भी नहीं। अरे सब कुछ इतना जल्दी हो गया कि क्या बताऊं। अब बस अपनी नई सास को स्वीकार कर लो बहू। ये है मोना, मेरी मोना डार्लिंग। <laughs> हेलो धीरज और नित्या, कैसे हो? अरे धीरज, तुम तो अपने पापा से भी ज़्यादा हैंडसम हो। हाँ? <laughs> Thank you Mona ji. Nitya को अपनी नई सास मोना कुछ ठीक नहीं लगती, क्योंकि वो धीरज से कुछ ज़्यादा ही चिपकने लगती है। अगले दिन सुबह, बस मैं ये जूस और नहीं पीऊंगा। लेकिन धीरज, चलो धीरज बेटा, ऑफिस के लिए देरी हो रही है। Bye Mona darling, bye Anki baby. Dheeraj उस जूस को आधा छोड़कर ही चला जाता है और जब नित्या किचन में कुछ लेने जाती है तभी मोना धीरज का वो झूठा अधूरा छोड़ा हुआ जूस पीती है। वाह, धीरज के हाथों ने छुआ है इस ग्लास को, उससे इस जूस का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़िया हो गया है। उतने में वहाँ पर नित्या आती है और वो मोना को धीरज का झूठा जूस पीते हुए देख लेती है और वो हैरान रह जाती है। मम्मी जी, ये आप क्या कर रही है? आप मेरे पति का झूठा जूस क्यों पी रही है? हाँ तो कोई गुनाह कर लिया क्या मैंने? चुड़ैल कही की। अरे धीरज मेरा सौतेला बेटा हुआ तो क्या हुआ, बेटा तो है ना।
बेवकूफ़ कहीं की, जाओ अब यहाँ से अपनी मनहूस शक्ल लेकर। नित्या को मोना का ये अजीब बर्ताव बहुत खटकता है। आधी रात में अचानक से अंकुश की आंख खुल जाती है। तब वो मोना को कमरे से गायब देखता है। अरे ये मोना कहाँ चली गई? मोना, मोना डार्लिंग, स्वीटहार्ट, तुम कहाँ चली गई हो? अंकुश को छत से मोना और किसी आदमी के हंसने की आवाज आती है। ये क्या, ये आवाज तो छत से आ रही है और ये आदमी की हंसने की आवाज है। आवाज तो सुनी हुई लग रही है। अंकुश जब छत पर जाता है तब वो देखता है कि मोना छत पर अपने फोन में एक comedy शो देख रही है और वो आदमी के हंसने की आवाज फोन में से आ रही थी। क्या तुम भी एंकी बेबी, मुझे तो तुमने डरा ही दिया। लेकिन मोना, तुम इतनी रात गए यहाँ छत पर ये शो देखने के लिए आई हो? अंकुश बेबी, मुझे घर में बहुत घुटन महसूस हो रही थी, तो इसीलिए मैंने सोचा कि टेरेस पर आकर खुली और ताज़ी ठंडी हवा भी खा लूं और शो देखने का भी मजा उठा लूं। अंकुश और नित्या दोनों को अब अपने पति पत्नियों पर हल्का हल्का शक होने लगता है। एक रोज जब नित्या धीरज का शर्ट वॉशिंग मशीन में धुलने के लिए निकालती है तब वो उस पर लिपस्टिक का निशान देखती है और साथ ही उसके शर्ट से एक फीमेल परफ्यूम की महक आ रही होती है। ये क्या, धीरज के शर्ट पर ये किस भूतनी के जहरीले होठों के निशान है और ये परफ्यूम की खुशबू, ये तो, अरे ये तो मम्मी जी की परफ्यूम की खुशबू है। इसका मतलब मेरी सास ही मेरी सौतन है। उस दिन भी मम्मी जी का बर्ताव बहुत अजीब था। उसने धीरज का झूठा जूस पिया था। फिर नित्या जाकर अंकुश को सारी बात बताती है। क्या ये तुम क्या बकवास कर रही हो नित्या बहू? माना कि मोना तुम्हारी सौतेली सास है, लेकिन तुम उस पर और मेरे बेटे पर इतना घटिया इल्जाम नहीं लगा सकती। तुम्हें कोई हक नहीं है। मुझे कोई शौक नहीं है पापा जी, लेकिन यही सच है। परसों रात भी वो छत पर गया था। जाते वक्त उसने गले पर निशान नहीं था, आने के बाद उसके गले पर लव बाइट का निशान था। क्या? इसका मतलब परसों रात को छत पर वाकई में कोई आदमी था और वो आदमी कोई और नहीं बल्कि मेरा बेटा धीरज ही था। पापा जी, उन दोनों के अफेयर का भांडा फोड़ने के लिए मेरे पास एक प्लान है। हम दोनों उन दोनों को बताएंगे कि हम कुछ दिनों के लिए कहीं जा रहे हैं। आप बिजनेस ट्रिप पर बता देना और मैं मायके बता दूंगी, और खाली घर देखकर वो मौके पर चौका जरूर मारेंगे। ठीक है नित्या बहू, फिर नित्या और अंकुश ये प्लान बनाकर धीरज और मोना को झूठ बोलकर वहां से चले जाते हैं। मोना और धीरज को लगता है कि वो दोनों वाकई में कहीं चले गए हैं, इसीलिए अकेले घर में रहकर वो दोनों खूब रोमांस करते हैं। धीरज जानू, आज कोई भी नहीं है, आज ये घर हमारा है और आज की रात हम दोनों कुछ तूफानी करेंगे। यस जानेमन, कितनी अच्छी लाइफ है ना हमारी। तुम्हारे बाप के प्रॉपर्टी के पैसों पर राज कर रहे हैं हम, और ऊपर से हम दोनों एक ही छत के नीचे रहते हैं। <laughs> तभी वहां पर नित्या और अंकुश आ जाते हैं। उन दोनों को देखकर मोना और धीरज बहुत डर जाते हैं। अंकुश धीरज को एक जोरदार थप्पड़ लगाता है। नालायक, बता कब से चल रहा है ये सब? मुझे माफ कर दीजिए पापा, एक्चुअली मोना और मैं एक दूसरे को दो साल से प्यार करते हैं, लेकिन आपने मेरी शादी आपके बिजनेस फ्रेंड की बेटी यानी नित्या से कराई, और मैं ये भी जानता था कि आप मेरी शादी मिडिल क्लास मोना से कभी नहीं कराते। मैं और धीरज एक दूसरे से दूर रहना बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे, इसीलिए मैंने अंकुश अंकल को अपने प्यार के जाल में फंसाया और उनसे शादी करके इस घर में आ गई, ताकि मैं 24 घंटे अपने धीरज की आंखों के सामने रहूं और वो भी मेरे सामने रहे। छी, तुम दोनों प्यार में इतना नीचे गिर जाओगे ये मैंने कभी सोचा नहीं था धीरज। तुमने रिश्ते नाते सबका मजाक बनाकर रख दिया है। अगर तुम्हें मुझसे शादी नहीं करनी थी तो मुझे बता देते ना, तुमने मेरी जिंदगी क्यों खराब की? अब बस, अब और नहीं। मैं तुम दोनों को अपनी प्रॉपर्टी और अपनी जिंदगी से बेदखल करता हूँ। निकल जाओ मेरे घर से। क्या? धीरज और मोना खूब विनती करते हैं, लेकिन अंकुश उन दोनों को घर, जिंदगी और प्रॉपर्टी से बेदखल कर देता है।